दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों टीजीटी पीजीटी भारतीय इतिहास रिमाइंडर श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित विविध प्रश्नों का भाग एक, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे TGT PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ आदि परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित विविध प्रश्नों का वन लाइनर रिवीजन नोट्स। पहला प्रश्न है दोस्तों, सी आर दास की मृत्यु के बाद स्वराज पार्टी का दलों में विभाजन हो गया और प्रतिक्रियावादी दल ने कार्य किया था किसके लिए? तो उत्तर है ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग करके हिंदू हितों की रक्षा के लिए। दोस्तों आप जान लीजिए, स्वराज पार्टी की स्थापना जनवरी 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने की थी और इस दल ने विधायिकाओं में प्रवेश, सरकार से असहयोग की नीति अपनाई। लेकिन 1925 में सी आर दास की मृत्यु के बाद स्वराजी कई गुटों में बट गए, जिसमें से प्रतिक्रियावादी समूह ने ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग के माध्यम से हिंदू हितों की रक्षा के लिए कार्य करने की नीति अपनाई। अगला प्रश्न है, तिलक, विवेकानंद, महात्मा गांधी और मदन मोहन मालवीय में से भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबलता से किसने वकालत की थी? तो ये थे मदन मोहन मालवीय। दोस्तों भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए मदन मोहन मालवीय ने प्रबल रूप से वकालत की और मदन मोहन मालवीय अग्रणी राष्ट्रवादी तथा देशभक्त थे। वे आरंभ में एक स्कूल अध्यापक और बाद में व्यवसाय से वकील रहे थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने अपने जिस अधिवेशन में नागरिक अवज्ञा आंदोलन का खुलकर विरोध किया था, तो ये था इलाहाबाद अधिवेशन। दोस्तों इलाहाबाद अधिवेशन जो मुस्लिम लीग का था ये 1930 में आयोजित हुआ था और अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने 1930 में इलाहाबाद अधिवेशन में नागरिक अवज्ञा आंदोलन का खुलकर विरोध किया था। अगला प्रश्न है, अरुणा आसफ अली, मोहम्मद इकबाल, खान अब्दुल गफ्फार खां तथा फैज़ अहमद फैज़ में से वह उर्दू कवि जो द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन दोनों के प्रतिनिधि थे, तो सही उत्तर है मोहम्मद इकबाल। दोस्तों उर्दू कवि मोहम्मद इकबाल ने द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन दोनों में प्रतिनिधित्व या भाग लिया था। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश काल के दौरान भारत का शीर्ष न्यायालय कौन सा था? तो ये था प्रीवी काउंसिल। दोस्तों याद रखिएगा, ब्रिटिश काल के दौरान भारत का शीर्ष न्यायालय प्रीवी काउंसिल था।
अगला प्रश्न है 1215, 1220, 1310 और 1330 में से इंग्लैंड के शासक जॉन ने मैग्ना कार्टा पर हस्ताक्षर किया था कब? तो उत्तर है 1215 में। दोस्तों आप जान लीजिए इंग्लैंड का शासक जॉन एक अत्याचारी शासक था जिसने जनता के दबाव में 1215 ईस्वी में मैग्ना कार्टा या महाधिकार पत्र पर हस्ताक्षर किया और ये मैग्ना कार्टा ब्रिटिश इतिहास में जन अधिकार सुरक्षा की आधारशिला और इंग्लैंड के संवैधानिक विकास के इतिहास में मील का पत्थर माना जाता है। सोलह सौ नवासी में बिल ऑफ राइट्स की घोषणा की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, जापान ने राष्ट्र संघ यानी लीग ऑफ नेशंस का त्याग किया था कब? तो 1933 में। जापान ने 1933 में राष्ट्र संघ की सदस्यता त्याग दी थी। और आप जान लीजिए 10 जनवरी 1920 को राष्ट्र संघ का संविधान लागू कर दिया गया था और वैधानिक रूप से राष्ट्र संघ का जन्म हुआ था। राष्ट्र संघ का मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थापित किया गया था। प्रारंभ में इसके सदस्य वर्साय संधि पर हस्ताक्षर करने वाले मित्र राष्ट्र थे, जैसे ब्रिटेन, इटली, जापान, चीन और फ्रांस आदि। अगला प्रश्न है, नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ साठ की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो बंगाल के नदिया जिले के गोविंदपुर गांव से। दोस्तों नील विद्रोह की शुरुआत बंगाल के नदिया जिले के गोविंदपुर गांव से हुई थी और बंगाल का नील विद्रोह शोषण के विरुद्ध किसानों की सीधी लड़ाई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, जिसने यह घोषणा की कि बहादुर शाह की मृत्यु के पश्चात मुगलों को राजा की उपाधि नहीं मिलेगी, तो ये था लॉर्ड कैनिंग। दोस्तों लॉर्ड कैनिंग ने यह घोषणा की थी कि बहादुर शाह द्वितीय यानी जफर की मृत्यु के बाद मुगलों को राजा की उपाधि नहीं मिलेगी। अगला प्रश्न है, वर्ष 1901 के सिंचाई आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो ये था सर सी स्कॉट मोनक्रिये। ये सिंचाई आयोग का अध्यक्ष था और इस आयोग के सुझाव पर सिंचाई के क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण सुधार किए गए थे। अगला प्रश्न है, कावास जी नाना भाई द्वारा अठारह सौ तिरपन में प्रथम सफल कपड़ा मिल के स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो उत्तर है बम्बई में। दोस्तों कावास जी नाना भाई द्वारा प्रथम सफल कपड़ा मिल द बॉम्बे स्पिनिंग मिल की स्थापना मुंबई में की गई थी। मुंबई, अहमदाबाद, कानपुर, कोयम्बटूर आदि सूती वस्त्र उद्योग के प्रमुख केंद्र हैं और भारत में पहला सूती वस्त्र कारखाना फोर्ट ग्लास्टर कोलकाता में 1818 में शुरू किया गया था, लेकिन ये प्रयास सफल नहीं हो पाया था। अब आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्यों को देख लेते हैं।
तिरुचिरापल्ली जिले में किसानों का विद्रोह हुआ, जिसमें वामपंथी और दक्षिणपंथी समूहों, किसान, व्यापारी, कारीगर आदि ने अत्याचारियों के खिलाफ हाथ मिलाया था। कब? तो ये चौदह सौ उनतीस ईस्वी में। और ये बहुत पुराने समय की बात है, आप देख लीजिए। तिरुचिरापल्ली को त्रिची भी कहा जाता है। ये महान पुरातनता का जो है शहर है। इस पर प्रारंभिक रूप में चोल, मुथारियार, प्रारंभिक पांड्य, पल्लव, मध्यकालीन चोल और बाद के चोल, फिर बाद में आप जान लीजिए कि दिल्ली सल्तनत, विजयनगर साम्राज्य और कर्नाटक राज्य, इस तरह से इसका शासन हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, पैन आर्यन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी कब? तो 1906 ईस्वी में। स्वतंत्रोत्तर भारत की तटस्थता की नीति को अनैतिक निष्पक्षता की संज्ञा किसने दी थी? तो जॉन फॉस्टर डलास ने। दोस्तों जान लीजिए कि ये अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर आधारित है, विश्व इतिहास का प्रश्न है। स्वतंत्रोत्तर भारत की तटस्थता की नीति, जिसे गुटनिरपेक्षता से संबंधित माना जाता है, इसको जॉन फॉस्टर डलास ने अनैतिक निष्पक्षता की संज्ञा दी थी। अगला प्रश्न है, अठारह सौ तिरासी में सनातन धर्म रक्षणी सभा की स्थापना कहाँ पर की गई थी, आपको बताना है। तो उत्तर है कोलकाता में। और ये देखिए एक कथन है कि मैंने राजनीति का प्रथम पाठ सुरेंद्रनाथ बनर्जी के चरणों में पढ़ा, ये कथन किसका है? तो ये मोहम्मद अली जिन्ना का है। एक देखिए एक महत्वपूर्ण कथन, प्रत्येक इतिहास विचार का इतिहास होता है, ये किसका कथन है? तो आर जी कालिंगवुड। देखिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रत्येक विच-, इतिहास विचार का इतिहास होता है, ये कथन आर जी कालिंगवुड का है। अगला प्रश्न है, प्रथम अखिल भारतीय महिला सम्मेलन कब हुआ था? तो उत्तर है 1927 में। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, 1927 में प्रथम अखिल भारतीय महिला सम्मेलन हुआ था। अगला है, रिपन, मेयो, कर्जन और लीटन में से वित्तीय प्रशासन के विकेंद्रीकरण का सबसे पहले प्रयास किसने किया था? तो उत्तर है मेयो ने। दोस्तों मेयो ने प्रशासन के विकेंद्रीकरण का सबसे पहले प्रयास किया था और वित्तीय प्रशासन के विकेंद्रीकरण का प्रयास मेयो द्वारा अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर के दौरान किया गया। लॉर्ड मेयो का काल आर्थिक विकेंद्रीकरण का काल माना जाता है और अठारह सौ बहत्तर में पहली जनगणना इसी के समय में शुरू की गई। राजकुमारों के अध्ययन के लिए अठारह सौ बहत्तर में अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना हुई और इसी के समय में अंतर्जातीय विवाह से संबंधित ब्रह्म मैरिज एक्ट अठारह सौ बहत्तर पारित हुआ था।
अगला प्रश्न है 1900, 1904, 1909 और 1912 में से भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया था? तो 1904 में। दोस्तों, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 के माध्यम से 1904 से शिक्षण कार्य शुरू हुआ था और 1902 में लॉर्ड कर्जन ने टॉमस रैले की अध्यक्षता में एक विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की थी। इस आयोग में सैयद हुसैन बिलग्रामी और जस्टिस गुरदास बनर्जी भारतीय सदस्य के रूप में शामिल थे और इस आयोग का उद्देश्य विश्वविद्यालयों की स्थिति की समीक्षा करना था। अगला प्रश्न है, बंगाल, मैसूर, कश्मीर तथा अहमदाबाद में से सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के मध्य का वह क्षेत्र जो विश्व का सर्वाधिक मलबरी रेशम उत्पादक क्षेत्र बना था, तो ये था बंगाल। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख लीजिए कि बंगाल जो था ये सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में विश्व का सर्वाधिक मलबरी रेशम उत्पादन का क्षेत्र बना था। अगला प्रश्न है, बंगाल टेनेंसी एक्ट कब लागू हुआ? तो 1885 में। इसको याद करने के लिए आप देख सकते हैं कि 1885 में दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी और उसी वर्ष बंगाल टेनेंसी एक्ट लागू किया गया था। अगला प्रश्न है 1927 में नियुक्त हरकोर्ट बटलर समिति ने किसकी अनुशंसा की थी? तो ये ब्रिटिश सर्वोच्चता के माध्यम से रियासतों के संरक्षण की। अगला प्रश्न है, आर्यों को संस्कृत का रचयिता किसने कहा था? तो हिटलर ने। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, आर्यों को संस्कृति का रचयिता हिटलर ने कहा था और वह जापानियों को संस्कृति का संचालक कहता था। हिटलर के अनुसार निग्रो तथा यहूदी संस्कृति के विनाशक हैं और हिटलर के संबंध में दोस्तों आप जान लीजिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आर्यों को वह संस्कृति का रचयिता कहता था। अगला प्रश्न है, उरूक शहर में अनुपस्थित था क्या? तो नगर नियोजन और गलियां उरूक शहर में अनुपस्थित था। उरूक विश्व का प्राचीनतम शहर है। लगभग 3500 ईसा पूर्व में आसपास के गांवों को जोड़कर किलेबंद शहर का निर्माण किया गया। इन्हें लेखन कला का भी ज्ञान था। यहाँ से मिले पुरातात्विक अवशेष से व्यापार की पुष्टि होती है और इस शहर में आंगन की तरफ झुकी हुई मकानों की छतें और आंगन के लक्षण दिखाई पड़ते हैं। यहाँ मिट्टी की पाइपों का प्रयोग जल निकासी के लिए हुआ है। अगला प्रश्न है, अबदार खाना किससे संबंधित था? तो उत्तर है जल आपूर्ति विभाग से। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अबदार खाना दोस्तों, सल्तनत काल में फिरोज तुगलक के समय अबदार खाना जल आपूर्ति विभाग से संबंधित था।
इसके अलावा कुछ अन्य देखिए, अलम खाना पताकाओं से संबंधित था, पील खाना गजशाला होती थी और जरगर खाना आभूषण से संबंधित था, पायगाह आभूषण से संबंधित था। आइए देखते हैं सही सुमेलन। सही सुमेलन देख लेते हैं। फ्लाइंग शटल लूम ये जॉन के, कताई मशीन यानी spinning jenny James Hargreaves, water frame का आविष्कार रिचर्ड आर्कराइट और म्यूल ये सैमुअल क्रॉम्पटन से संबंधित है। तो याद रखिएगा, फ्लाइंग शटल लूम जॉन के के द्वारा, कताई मशीन या स्पिनिंग जेनी जेम्स हरग्रीव्स के द्वारा, वाटर फ्रेम रिचर्ड आर्कराइट और म्यूल ये सैमुअल क्रॉम्पटन के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगेल्स के द्वारा लिखित द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो पहली बार कब प्रकाशित हुआ था? तो उत्तर है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो यानी साम्यवादी घोषणा पत्र 1848 में प्रकाशित हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को। नागालैंड, त्रिपुरा, मणिपुर और मिजोरम में से जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो उत्तर है मणिपुर में। जिया तरंग आंदोलन ये मणिपुर में प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा की पहली बैठक कब आयोजित की गई थी? तो तिथि है 9 दिसंबर 1946। याद रखिएगा दोस्तों, 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक आयोजित की गई थी। अगला प्रश्न है, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। और संविधान सभा की मसौदा यानी प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और प्रारूप समिति दोस्तों संविधान के निर्माण के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण समिति थी। अगला प्रश्न है, क्या मैं राजनीति में आपका ही बालक नहीं हूँ? हाँ, मैं थोड़ा कामचोर और थोड़ा भटका हुआ जरूर हूँ। महात्मा गांधी से अपने बारे में उपर्युक्त कथन किसने कहा था? तो ये जवाहरलाल नेहरू का कथन है। बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है कि क्या मैं राजनीति में आपका ही बालक नहीं हूँ? हाँ, मैं थोड़ा कामचोर और थोड़ा भटका हुआ जरूर हूँ। महात्मा गांधी से अपने बारे में ये जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी कहाँ पर स्थित है? तो ये पटना में है। महान आर्थिक मंदी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस से प्रारंभ हुई थी। इस तिथि को क्या कहा जाता है? तो ब्लैक थर्सडे यानी काला बृहस्पतिवार कहा जाता है, जब 24 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को महान आर्थिक मंदी शुरू हुई थी।
अगला प्रश्न है, बेगम एजाज रसूल, आर के चौधरी, रेणुका राय और हंसा मेहता में से महिलाओं के लिए आरक्षण के पक्ष में संविधान में किसने बात की थी? तो रेणुका राय ने। दोस्तों, संविधान सभा की सदस्य, महिला सदस्य रेणुका राय ने महिलाओं के लिए आरक्षण के पक्ष में बात की थी। अगले प्रश्न पर आते हैं, NEFA, N E F A, North East Frontier Agency. देखिए दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी जो है ये कालांतर में इसको सम, समीकृत किया गया किसके रूप में? तो अरुणाचल प्रदेश के रूप में जो है इसे दोस्तों भारतीय राज्य के रूप में शामिल किया गया। इसका पुराना नाम नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी यानी नेफा था। अगला प्रश्न है, अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? आपको बताना है, अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो उत्तर है महात्मा गांधी के द्वारा। दोस्तों, महात्मा गांधी के द्वारा अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। और ये किसके लिए? तो जो सूती कपड़ा क्षेत्र में जो मजदूर थे उनके हितों की रक्षा के लिए। अगला प्रश्न है, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किसने किया था? तो जेम्स हरग्रीव्स ने। और दोस्तों, कर्ण सिंह, शेख अब्दुल्ला, एस पी मुखर्जी और श्यामाचरण बनर्जी में से 1950 से बावन के मध्य जम्मू के डोंगरों के संघर्ष का नेतृत्व किसने किया था? तो कर्ण सिंह ने। लॉर्ड रिपन को भारत का उद्धारक किसने कहा है? तो फ्लोरेंस नाइटिंगल ने। दोस्तों, फ्लोरेंस नाइटिंगल ने लॉर्ड रिपन के कार्यों और उसके अच्छे व्यवहार के कारण उसे भारत का उद्धारक की संज्ञा दी है। अगला प्रश्न है, तृतीय पंचवर्षीय योजना यानी थर्ड फिफ्थ ईयर प्लान कब शुरू हुई? तो 1961 में। और भारत की पंचवर्षीय योजनाओं का आर्किटेक्ट किसे माना जाता है? पीसी महालनोबिस। ये भारत के महान सांख्यिकीविद हैं, प्रशांत चंद्र महालनोबिस। इन्होंने भारत की पंचवर्षीय योजनाओं का जो है प्रारूप तैयार किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, नरसिंह मेहता किस वैष्णव सख्त भक्ति शाखा से जुड़े थे? तो ये वैष्णव भक्ति शाखा से जुड़े हुए थे नरसिंह मेहता। दोस्तों, इन्हीं का प्रसिद्ध भजन है वैष्णव जन तो तेने कहिए पीर पराई जाने जे। ये महात्मा गांधी का प्रिय भजन है। आर्य, द्रविड़, मुंडा तथा संथाल में से एम सेवेंटीन का संबंध किससे है? तो उत्तर है मुंडा से। दोस्तों, मुंडा से संबंधित है एम सेवेंटीन। अगला प्रश्न है, सिटी ऑफ गॉड नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो मध्य युग के एक विचारक हैं संत आगस्टाइन, इन्होंने सिटी ऑफ गॉड नामक पुस्तक की रचना की।
अस लुसीदस महाकाव्य का लेखक कौन था? तो कामोन्स। कामोन्स दोस्तों अस लुसीदस महाकाव्य का लेखक था। अगला प्रश्न है, अल्मीडा, फ्रूट बर्नियर और पेल्सर्ट में से द नवाब नामक प्रसिद्ध नाटक किसके द्वारा लिखा गया है? तो फ्रूट के द्वारा याद रखिएगा द नवाब नामक नाटक लिखा गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पेशावर कांड का नायक कौन था? तो चंद्र सिंह गढ़वाली ये पेशावर कांड के नायक थे। खुशीराम, हरिप्रसाद टमटा, सरस्वती टमटा तथा जयानंद भारती में से डोला पालकी आंदोलन का नायक कौन था? तो आप जान लीजिए, डोला पालकी आंदोलन का नायक दोस्तों ये जयानंद भारती थे। डोला पालकी आंदोलन के नायक जयानंद भारती थे। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य शिल्पकारों, दूल्हे दुल्हनों को डोला पालकी में बैठाने का अधिकार प्राप्त करना था। इसी के साथ साथ शिल्पकार आंदोलन भी चल रहा था, जिसके प्रमुख नेता जयानंद भारती, खुशीराम और बलदेव सिंह आर्य थे। इन राष्ट्रवादी नेताओं ने अपने आंदोलन को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने का प्रयास किया। अगला प्रश्न है, बंबई, मद्रास, हुगली तथा अवध में से एल्फिंस्टन गवर्नर था कहाँ का? तो उत्तर है बंबई का। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, माउंट सर्ट एल्फिंस्टन बंबई का गवर्नर था। यहाँ उसने कई शैक्षणिक संस्थान प्रारंभ किए और ये स्कॉटलैंड का एक राजनयिक और इतिहासकार था। एल्फिंस्टन 1818 में पहले डेक्कन आयुक्त के रूप में कार्य किया था और इसने दो बार भारत के गवर्नर जनरलशिप से इनकार कर दिया था। अगला प्रश्न है, वर्ष 1900 में बॉक्सर विद्रोह हुआ था कहाँ पर? तो उत्तर है चीन में। बॉक्सर विद्रोह चीन में हुआ था। अगला प्रश्न है, सामंतवाद क्या है? तो सामंतवाद एक भूमि आधारित सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रणाली है। दोस्तों, सामंतवाद जिसको फ्यूडलिज्म कहा जाता है, इस शब्द का प्रयोग मध्यकालीन यूरोप के आर्थिक, विधिक, राजनीतिक और सामाजिक संबंधों का वर्णन करने के लिए किया जाता रहा है। और ये जर्मन शब्द फ्यूड से बना है, जिसका अर्थ एक भूमि का टुकड़ा है और यह एक ऐसे समाज को इंगित करता है जो मध्य फ्रांस और बाद में इंग्लैंड और दक्षिणी इटली में भी विकसित हुआ। इस प्रकार सामंतवाद एक भूमि आधारित सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रणाली है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पोस्ट ऑफिस एक्ट यानी डाकघर अधिनियम कब पारित किया गया था? तो अठारह सौ चौवन में। डाकघर अधिनियम दोस्तों ये अठारह सौ चौवन में पारित किया गया था। 1846, 1848, 1850 और अठारह सौ बावन में से लैक्स लोकी अधिनियम लागू किया गया था कब? तो 1850 में लैक्स लोकी अधिनियम लागू किया गया था।
अगला प्रश्न है, बेंस, जॉर्ज बर्ड और थॉमसन में से अठारह सौ इक्यानवे में जनगणना आयुक्त कौन थे? तो ये थे बेंस। बेंस दोस्तों ये जनगणना आयुक्त थे अठारह सौ इक्यानवे में। नटाल कहाँ पर स्थित है? तो नटाल दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। अगला प्रश्न है, जो भी इस देश की जनता की भलाई का काम करता है वह चाहे मुसलमान हो या अंग्रेज, विदेशी नहीं है। 1916 में ये घोषणा किसने की थी? तो बाल गंगाधर तिलक ने। बाल गंगाधर तिलक ने ये घोषणा की थी कि जो भी इस देश की भलाई के लिए कार्य करता है वह चाहे मुसलमान हो या अंग्रेज, विदेशी नहीं है। अगला प्रश्न है, 1878, अठारह सौ उन्यासी, 1880 और 1881 में से दक्कन एग्रीकल्चरिस्ट रिलीफ एक्ट लागू किया गया था कब? तो अठारह में। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप जान लीजिए कि अठारह में दक्कन एग्रीकल्चरलिस्ट रिलीफ एक्ट लागू किया गया था। अगला प्रश्न है, वह राजनीतिक दल जिसने भारत में सबसे पहले किसी राज्य में गैर कांग्रेसी सरकार बनाकर कांग्रेस के एकाधिकार को तोड़ा था, तो ये थी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीपीआई। अगला प्रश्न सुमेलित करना है, बीकाजी बीकानेर, होशंग शाह मांडू, अहमद शाह बीदर और प्रताप रुद्र ये ओडिशा, ये संबंधित जो है शासक हैं। अगला प्रश्न है अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ सड़सठ और अठारह सौ चौंसठ में से संयुक्त प्रांत में नगरपालिकाओं की स्थापना कब हुई थी? तो उत्तर है अठारह सौ अड़सठ में। दोस्तों देखिए अठारह सौ अड़सठ में संयुक्त प्रांत यानी यूनाइटेड प्रोविंस में नगरपालिकाओं की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, इंग्लैंड, हॉलैंड, पुर्तगाल और फ्रांस में से जिसके संबंध में कार्टज प्रणाली का उल्लेख आता है, तो पुर्तगाल के संबंध में दोस्तों कार्टज प्रणाली का उल्लेख आता है। अगला प्रश्न है, हाली पद्धति का आशय किससे है? तो आप जान लीजिए हाली पद्धति का संबंध बंधुआ मजदूरी से है। अगला प्रश्न है, भारतीय सरकार के साथ हैदराबाद के निजाम ने विराम समझौता पर कब हस्ताक्षर किया था? तो 29 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप जान लीजिए, ये तिथि भी याद रखिएगा कि भारतीय सरकार के साथ हैदराबाद के निजाम ने 29 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हस्ताक्षर किया था। अगला प्रश्न है, देखिए प्रसिद्ध चित्र मोनालिसा का चित्रकार कौन था? तो मोनालिसा दोस्तों ये लियोनार्डो द विंसी की रचना है। लियोनार्डो द विंसी महत्वपूर्ण चित्रकार था, उसकी रचना है मोनालिसा। और आप जान लीजिए कि लास्ट सपर के चित्रों के लिए भी लियोनार्डो द विंसी प्रसिद्ध था। वह एक चित्रकार, मूर्तिकार, इंजीनियर, वैज्ञानिक, दार्शनिक, कवि और गायक था। और लियोनार्डो द विंसी एक बहुमुखी प्रतिभा संपन्न व्यक्ति था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, जनरल नियाजी ने मुक्ति वाहिनी के समक्ष समर्पण किया था कब? तो 16 दिसंबर 1971 को। 16 दिसंबर 1971 को ढाका में एक सैनिक समारोह में पाकिस्तान के जनरल नियाजी ने मुक्ति वाहिनी के समक्ष समर्पण किया और नियाजी ने भारत के लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के समक्ष आत्मसमर्पण किया था। 1970-71 में शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में बांग्लादेश की स्वतंत्रता का आंदोलन प्रारंभ हुआ था और 16 दिसंबर 1971 को स्वतंत्र बांग्लादेश का उदय हुआ। अगला प्रश्न है, सामाजिक समझौता यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक किसकी है? तो एक समझौतावादी विचारक हैं, संविदावादी विचारक रूसो, इनके द्वारा सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक लिखी गई है। अगला प्रश्न है, पूर्वी पाकिस्तान को एक स्वतंत्र गणराज्य बांग्लादेश के नए नाम से किसने घोषित किया था? तो शेख मुजीबुर रहमान ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह गवर्नर जनरल जिसके विषय में कहा गया है कि वह एक ऐसा मोटर चालक है जो अपना सारा समय मशीन के भिन्न भिन्न भागों को पॉलिश करने में लगाता है, किंतु वह मोटर को चलाता नहीं क्योंकि उसे यह ज्ञान नहीं कि उसे कहाँ जाना है। तो ये कथन लॉर्ड कर यह कथन दोस्तों लॉर्ड कर्जन के बारे में कहा गया है। दोस्तों लॉर्ड कर्जन जो है इसका शासनकाल 1899 से 1905 था। उसके विषय में ये कहा जाता है कि वह एक ऐसा मोटर चालक है जो अपना सारा समय मशीन के भिन्न भिन्न भागों को पॉलिश करने में लगाता है, किंतु वह मोटर को चलाता नहीं क्योंकि उसे यह ज्ञान नहीं कि उसे कहाँ जाना है। लॉर्ड कर्जन भारत का सर्वाधिक अलोकप्रिय वायसराय था और कर्जन ने 1903 में कहा था कि वायसराय पद से निवृत्त होने पर वह कलकत्ता निगम का महापौर होना पसंद करेगा। अगला प्रश्न है कि गोविंद वल्लभ पंत, ज्वाला दत्त जोशी, ज्योतिराम कांडपाल और भवानी सिंह में से हैप्पी क्लब का संस्थापक कौन था? तो गोविंद बल्लभ पंत। दोस्तों 1903 में गोविंद बल्लभ पंत ने हैप्पी क्लब की राज्य में चल रहे आंदोलन को संगठित करने के लिए 1912 में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना भी उन्होंने किया था और 1916 में कुमायूं परिषद का गठन हरगोविंद पंत, बद्रीदत्त पांडे के साथ मिलकर की थी। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस कब स्थापित किया गया था? तो 1925 में। दोस्तों राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 27 सितंबर 1925 को डॉक्टर केशव हेडगेवार द्वारा की गई थी और यह दिन विजयादशमी का दिन था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस या संघ के नाम से प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में प्रथम मुद्रणालय यानी प्रिंटिंग प्रेस लाने वाले कौन लोग थे? तो ये थे पुर्तगाली। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, पुर्तगाली जो है ये भारत में प्रथम बार मुद्रणालय का प्रयोग इन्होंने किया था। 1923 का कोर्फू विवाद हुआ था तो यूनान और इटली के मध्य। अगला प्रश्न है, H H Wilson, James Prinsep, James Mill और विंसेंट स्मिथ में से भारतीय इतिहास को सबसे पहले तीन कालखंडों, हिंदू सभ्यता, मुस्लिम सभ्यता और ब्रिटिश काल में विभाजित किया था तो ये जेम्स मिल था। अगला प्रश्न है दोस्तों, द पायनियर नामक अंग्रेजी समाचार पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? तो जूलियन रॉबिन्सन के द्वारा। बलवंत फड़के, तोमाडोरा, विजय सिंह पथिक और भगत जवाहरमल में से राजपूताना के बिजौलिया आंदोलन का प्रमुख नेता कौन था? तो ये थे विजय सिंह पथिक। दोस्तों, विजय सिंह पथिक जो हैं ये राजपूताना के बिजौलिया आंदोलन के प्रमुख नेता थे। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान का सबसे पहला संशोधन कब हुआ था? 1951 में। दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद के सदस्य कहाँ से चुने गए थे? तो फिंसबरी से। दोस्तों, दादा भाई नौरोजी जो है फिंसबरी से ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने गए थे। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन रूस तथा फ्रांस की क्रांति से कम नहीं था, ये कथन किसका है? तो ये जयप्रकाश नारायण का। पाकिस्तान कब बना था? तो दोस्तों, भारतीय गणराज्य का जो भारत, ब्रिटिश भारत था, उसका दो प्रांतों में, दो राज्यों में विभाजन किया गया, भारत और पाकिस्तान। और पाकिस्तान 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बना था। जापान की संसद का नाम क्या है? तो जापान की संसद को डाइट कहते हैं। जैसे भारत की संसद को संसद या पार्लियामेंट, वैसे जापान की संसद का नाम डाइट है। अगला प्रश्न है, मार्च 1946 को लाहौर की संधि के अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी ने लाहौर में रेजिडेंट नियुक्त किया था किसे? तो सर हेनरी लॉरेंस को। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध में पूर्णतया हार हुई किसको, किसकी? तो सिखों की। और भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो आप जानते हैं भूदान आंदोलन विनोबा भावे के द्वारा शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, तिलक, गोखले, रानाडे और जवाहरलाल नेहरू में से इंडियन सिविल लिबर्टीज यूनियन से घनिष्ठ रूप से कौन जुड़ा था? तो ये थे जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है, पन्निकर, कुंजरू, फजल अली और सरदार पटेल में से राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो ये फजल अली थे। बंगाल, गुजरात, अवध तथा पंजाब में से भारत में सैनिकों की पौधशाला कहलाता था, तो ये अवध। दोस्तों अवध जो था ये भारत में सैनिकों की पौधशाला कहलाता था, क्योंकि आप जान लीजिए कि सबसे ज़्यादा सैनिक अवध क्षेत्र से ही थे। अवध क्षेत्र को सैनिकों की पौधशाला के नाम से जाना जाता था। 1856 में लॉर्ड डलहौजी को अवध को ब्रिटिश राज में मिलाने पर पूरे भारत के साथ अवध में भी विरोध हुआ और कंपनी में तैनात अवध के सिपाही भी नाराज थे, जिनकी संख्या पचहत्तर हजार थी। अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी अवध के सिपाहियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी।
अगला प्रश्न है, ग्रामसी, हीगल, मार्क्स और प्लेटो में से इतिहास की सबाल्टर्न विचारधारा का जनक किसे माना जाता है? तो ग्रामसी को। देखिए दोस्तों, इतिहास की सबाल्टर्न विचारधारा का जनक ग्रामसी को माना जाता है। ग्रामसी ने कृषक जनसंख्या वाले परंपरागत समाजों में मार्क्सवाद के पुनः अध्ययन और पुनः व्याख्या की लहर पैदा की। ग्रामसी का जन्म इटली के सार्डिनिया में हुआ था और सबाल्टर्न विचारधारा के अंतर्गत निम्न निम्न वर्गीय लोगों के इतिहास पर जोर दिया गया है। भारत में रणजीत गुहा को सबाल्टर्न इतिहास लेखन का मुख्य प्रेरक माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, रेलवे बोर्ड का गठन कब हुआ था? तो 1905 में। मार्क्स, राम मनोहर लोहिया, जवाहरलाल नेहरू और राजा राम मोहन राय में से प्रजातांत्रिक समाजवाद या लोकतांत्रिक समाजवाद की अवधारणा को किसने विकसित किया? तो जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने दोस्तों प्रजातांत्रिक समाजवाद की अवधारणा विकसित की थी। अगला प्रश्न है, नेहरू भारत पर पूर्ण रूपेण छाए हुए थे जैसे डी गॉल फ्रांस पर, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है ये कथन पर्सिवल स्पीयर का है, जो कहता है कि नेहरू भारत पर पूर्ण रूपेण छाए हुए थे जैसे डी गॉल फ्रांस पर। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल और सुभाष चंद्र बोस में से भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो वल्लभ भाई पटेल को। मेंशेविक क्रांति कहाँ हुई थी? तो मेंशेविक क्रांति रूस में हुई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, उन्नीस सौ चौरासी में सिखों पर जो अत्याचार किया गया उसे न्यायसंगत ठहराते हुए किस नेता ने कहा था कि जब बड़ा पेड़ गिरता है तब कुछ अनहोनी होती है? तो ये राजीव गांधी का कथन है। अगला प्रश्न है, जी एस लेबेदेव, अथानसियम, निकितन और गोरकी में से रूस में भारतीय विद्या का जनक कहा जाता है किसे? तो जी एस लेबेदेव को रूस में भारतीय विद्या का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सत्ता का लालच भी भारत के विभाजन को स्वीकार करने का एक कारण था। ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप जान लीजिए कि सत्ता का लालच भी भारत के विभाजन को स्वीकार करने का एक कारण था, ये किसने कहा है? तो ये माइकल ब्रीचर या माइकल ब्रेशर का कथन है। माइकल ब्रीचर ने अपनी पुस्तक नेहरू द पॉलिटिकल बायोग्राफी में लिखा है कि सत्ता का लालच भी भारत के विभाजन को स्वीकार करने का एक कारण था। ब्रीचर ने लिखा है कि माउंटबेटन ने नेहरू को भारत का भावी प्रधानमंत्री कहकर उनमें सत्ता की आकांक्षा और उतावलेपन का भाव पैदा कर दिया था। पंडित नेहरू ने स्वयं माना कि वे संघर्ष करते करते थक गए थे।
अगला प्रश्न है, अतीत वृत्तांतों के लेखन में वही इतिहासकार वस्तुनिष्ठ, श्लाघ्य और निष्पक्ष है जो राग द्वेष से परे है। ये कथन किसका है? तो ये कल्हण का कथन है। कल्हण की राजतरंगिणी को प्रथम इतिहास ग्रंथ माना जाता है और उनका कथन है कि अतीत वृत्तांतों के लेखन में वही इतिहासकार वस्तुनिष्ठ, श्लाघ्य और निष्पक्ष है जो राग और द्वेष से परे है। कल्हण की राजतरंगिणी से कश्मीर के हिंदू राज्य का इतिहास ज्ञात होता है और इस ग्रंथ की रचना कल्हण ने राजा जय सिंह के शासनकाल में की थी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो TGT PGT/LT GRADE भारतीय इतिहास के वन लाइनर प्रश्नों की श्रृंखला में आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित विविध प्रश्नों का भाग एक, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके शेष भागों को हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।